तो दोस्तों अब हम नजीवाबाद बाइपास को कवर करेंगे दूसरी साइट से जहां ये नजीवाबाद शेहर को बाइपास करता हुआ कोर्दवार की तरफ आ रहा है और इसकी शुरुवात हम करेंगे मालन नदी से यहां पर भी एक और ब्रीज बनाया जा रहा है और इसकी तो है प्रोग्रेस काफी स्लो है पिसली बार जब मैं आया था ना तो यहां पर गर्डरी लॉंच हुए थे और अब भी उतना ही काम यहां पर हो रखा है इस साइड के गर्डर्स लॉंच हो चुके हैं बट दूसरी साइड में अभी कुछ खास काम नहीं हुआ है जब तक यह कंपलीट नहीं होगा तब तक इस से आगे का प्रोग्रेस बराना बड़ा मुश्किल है बाइक की मदद से जहां वो इंटर्चेंज में रहा है फिलाल यहां से उस दिशा में बढ़ते हैं और कोशिश करते हैं कि कोड़वार की दिशा में क्या कुछ काम हो है वो भी आपको देखा हूँ इस वीडियो में यहां से राइट तरन ले लोगे और सिधा बाइपास कर जाओगे पूरे के पूरे के पूरे कंजस्टिड सीटी एरिया को नजी बबात के और सामने आप देख रहे हो उस therein को बनाने का क्रता जा रहा है जो एक आपके exit lane होती है highway को जो exit करने के लिए बनाई जाती है आप यहाँ पर देख सकते हो यह बनाई जा रही है एक exit करने के लिए lane मतलब जिन लोगों को exit करना होगा इस हाइवे से जहां तक देखकर समझ में आ रहा है वो ही ही है कि यहां से आप सीधा इस हाइवे से उपर चड़ जाओगे उस लेन की तरफ और यह लेन आपको कनेक्ट करेगी कोड़ पर और सीधा जाने वारे लोग वो होंगे जिने हरीदवार जाना होगा ओधीन कोड़ तो यहां से भी कम सब्נס मिए चालिस किलोमेटर दूर तो होगा ही यह फूरा ग्रीन फील्ड बनाया जा रहा है यह बनाया जा रहा थाकि कोई भी ट्राफिक कंजेशन में ना फसे लोग के जोने पाद पड़िक पार सेक्शेण के उपर श dynamics कर जाएंगे पर चले जाएंगे कोड़ द्वार की हो अब मैं आपको प्रोग्रेस बता हूँ ना प्रोग्रेस बहुत जबरदस्त है पिछली बार जब मैं आया था तो यहां पर सब नाले वेगरा बनाना काम चल रहा था लेकिन अभी देखो कितना काम यावर हो गया है अब देखो यार अगर आप में मेरा पिछली वीडियो नहीं देखे तो जा कि मेरी लिस्ट में देख लो एक बार वीडियो कोड़वार बाइपास से रिलेटिब जो मैंने बनाए है दो वीडियो में बनाए है उनने देखो आप और उसके बाद यह वाला वीडियो देखो आप यह जो एक फ्लाइवर वाला सेक्शन है इसको तो बहुत तेजी से तियार किया गया है यहाँ आप देख रहे जो रैंप वाला एरिया है जो रैंप सेक्शन है तो यहाँ पर कि तो हदो खबर तो अच्छी ही है उकाफी तेजी से यहाँ पर काम हो रहा है जो मालन नदी के ऊपर सिंख एत्द क्विश्च होता है कि पहले बाक levator बाद में उस थुल के क्या जाए क्या जाए ठीग आज कल बहुत तेजी से काम हो जाते हैं वी है अब को डिकां कि pedir Gallag यहां पर और अच्छी का सी प्रोग्रेस यहां पर देखने को मिल रही है और यह जो है कोड़वार की दिशा में जो बढ़ रहा है वो एरिया और यहां पर भी एक ब्रीज बनाया गया है एक छोटा सा ब्रीज ही कह सकते हैं उसको हम जिसको भी लगभग ऐसा लग रहा है कि कम लोगी मित्रो तो यह हम आ गए है कोड़वार के एक और सेक्शन पर जहां पर सामने मुझे नजर आ रहे हैं पहाड जो कोड़वार के एरिया में पढ़ते होंगे और यहां पर रोड को बनाया काम किया जा रहे हैं उसका लेवलिंग का काम यहां पर चल रहा है उसके अलावा पीछे जो फ्लाइओर का आपको मैंने बताया था रेम पेजिया रेडि कर लिया गया है तो उन्हें बताया मेरे को कि निकल जाओ उपस बन गया है यह तो मैं इसलिए यहां से आ गया अभी यह एरिया मैं नीचे से क्रॉस किया था इस बार यह एरिया मैं क्रॉस कर रहा हूं उपर से भाई यहां पर इसको बना लिया गया है तो देखो यहां पर भी तो भाई यह देखो यह एरिया मैं क्रॉस कर रहे हैं अब और सब यहां पर बॉल ब्लॉक्स लिगरा सब लगा लिए गए हैं और एनस सेविंटीफॉर पर कनेक्ट हो जाते हैं तो भाई यहां से सामने देखो आप एनस सेविंटीफॉर आ गया है तो दोस्तों यहां पर यह नजीवाबाद बाइपास एनस सेविंटीफॉर को क्रॉस करता हुआ बढ़ जाता है कोड़ दुआर की तरफ और कोड़ दुआर की तरफ से एनस सेविंटीफॉर तक का वीडियो मैं इससे पहले बना चुका हूँ बीच का 1-2 किलोमेटर का पार्ट उसमें नहीं बनाया पाया था क्योंकि वहाँ पर जाने का रास्ता नहीं था अगर आपने इससे पीछला वीडियो नहीं देखा तो आप जाके देख सकते हैं अगर आपको वीडियो चला को तो लाइक करना और अगर आप नए हो चैनल पर तो चलको सब्सक्राइब जरूर करना टिल नेक्स वीडियो टेक क्यार गुडबाई